jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में कल से खुलेंगे स्कूल। राज्य के सरकारी विद्यालयों में 4 फरवरी से कक्षाएं शुरू हो जाएंगी। आपदा प्रबंधन विभाग के निर्देश के अनुसार राज्य के कुल 24 में से 17 जिलों में कक्षा 1 से और 7 जिलों में कक्षा 9 से 12वीं तक के बच्चों के लिए कक्षाएं शुरू की जाएंगी। कक्षा 1 से 5वीं तक के बच्चे 22 माह बाद विद्यालय आएंगे। वहीं कक्षा 9 से ऊपर के विद्यार्थी एक माह बाद क्लास करेंगे। विद्यालयों का संचालन पूर्व की भांति सुबह 8 बजे से दोपहर 2 बजे तक किया जाएगा। विद्यालयों में मध्याह्न भोजन योजना भी शुरू होगी। यह जानकारी शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने दी। बुधवार को अपने आवास पर आयोजित प्रेस वार्ता में कही है। आज से बदलेगा झारखंड का मौसम। राजस्थान में बन रहे पश्चिमी विक्षोभ का असर गुरुवार से झारखंड में दिख सकता है। मौसम केंद्र के अनुसार गुरुवार की देर रात कई स्थानों पर बादल छाए रहेंगे। वहीं कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश भी हो सकती है। 4 फरवरी को पूरे राज्य में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश हो सकती है। राज्य के उत्तर पूर्वी हिस्से में बारिश हो सकती है। राज्य के उत्तर व मध्य भाग में कहीं-कहीं ओलावृष्टि भी हो सकती है। इससे फसलों को नुकसान हो सकता है। इसे लेकर मौसम केंद्र ने अलर्ट भी जारी किया है। वहीं 5 फरवरी को राज्य के उत्तर पूर्वी तथा निकटवर्ती मध्य भाग में कहीं-कहीं हल्की बारिश हो सकती है। झारखंड में खुलेगा इंग्लिश मीडियम स्कूल। पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने भारतीय जनता पार्टी पर राज्य को पीछे धकेलने का आरोप लगाया। मुख्यमंत्री ने कहा, हमारी सरकार बहुत जल्द इंग्लिश मीडियम स्कूल खोलने जा रही है। यहां बच्चों को प्राइवेट स्कूल से बेहतर शिक्षा मिलेगी। कोयला लोहा पर केंद्र की गिद्धी नजर है। झारखंड में नेतरहाट विद्यालय की तर्ज पर खुलेंगे स्कूल। राज्य में नेतरहाट आवासीय विद्यालय की तर्ज पर dumka, चाईबासा एवं बोकारो में विद्यालय बनाए जाएंगे। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी पूरी कर ली है। एक विद्यालय के निर्माण पर लगभग 200 करोड़ खर्च किए जाएंगे। तीनों स्कूल के निर्माण पर कुल 600 करोड़ रुपए खर्च होंगे। इन विद्यालयों में वे सभी सुविधाएं उपलब्ध होंगी जो वर्तमान में नेतरहाट विद्यालय में है। dumka व चाईबासा का विद्यालय वर्तमान में वैकल्पिक व्यवस्था के तहत संचालित किया जा सकता है। झारखंड में पति ने शराब के नशे में पत्नी को पत्थर से मार डाला। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिले के सरायकेला थाना अंतर्गत टेटोपोसी के गोहिरा गांव में आपसी विवाद में सनकी पति सुधीर महतो ने शराब के नशे में पत्नी पुष्पा महतो की पत्थर से कूचकर हत्या कर दी। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। घटना बुधवार की बताई जा रही है।
चतरा में पति को ठुकरा प्रेमी के साथ प्रेमिका ने रचाई शादी। चतरा के गांव में एक प्रेम विवाह इन दिनों सुर्खियों में है। विवाहिता पर प्रेम का परवाना इस कदर चढ़ा कि अपने पति को ठुकरा कर प्रेमी के साथ शादी रचा डाली। दूल्हा अपनी दुल्हन को लेकर बिना लग्न व मुहूर्त के अचानक गाजे बाजे के साथ मंगलवार की देर शाम अपने घर गिधौर पहुंचा। गाजे बाजे के साथ सजी गाड़ी को देखकर काफ़ी संख्या में लोग पहुंचे। जानकारी के अनुसार गिधौर निवासी प्रकाश की शादी एक वर्ष पूर्व लोवागढ़ा की अर्चना कुमारी के साथ हुई थी, लेकिन दोनों के बीच खटपट होता रहा। शादी के कुछ दिन के बाद ही अर्चना व दिनेश के बीच प्रेम परवान चढ़ने लगा। ग्रामीणों ने बताया कि लखन दागी के पुत्र नीलेश कुमार व विवाहिता अर्चना कुमारी के साथ छह माह से प्रेम प्रसंग भी चल रहा था। भेड़िया आश्रयणी में कैमरे में कैद हुए भेड़िए के बच्चों की तस्वीर। झारखंड के पलामू टाइगर रिजर्व के महुआडांड़ वन प्रक्षेत्र स्थित एशिया के इकलौते भेड़िया आश्रयणी में भेड़ियों की संख्या में लगातार कमी देखी जा रही है। इस बीच सुखद खबर यह है कि पलामू टाइगर रिजर्व के कैमरे में भेड़िए के बच्चों की तस्वीर कैद हुई है। इनकी तस्वीर को क्षेत्र में लगाए गए कैमरा ट्रैप में कैद किया गया। इससे वन विभाग के अधिकारी व कर्मचारी काफ़ी उत्साहित हैं। भेड़िया की घटती संख्या से विभाग काफ़ी चिंतित था। सात राज्यों के आदिवासी आज पूजा के लिए जुटेंगे गुमला के सिरा सीता में। गुमला के डुमरी प्रखंड में सिरा सीता नाले उर्फ कक्कक डोलता है। यह एक हजार फीट से अधिक ऊंचे पहाड़ पर स्थित है। इसे आदिवासियों की उत्पत्ति स्थल भी माना जाता है। आदिवासी समाज की आस्था व विश्वास सिरा सीता नाले से जुड़ी हुई है। यहाँ प्रत्येक वर्ष के फरवरी महीना के प्रथम गुरुवार को सामूहिक धार्मिक पूजा अर्चना सह मेला का आयोजन किया जाता है, जहाँ बिहार, छत्तीसगढ़, असम, बंगाल, मध्य प्रदेश, उड़ीसा के अलावा झारखंड राज्य के विभिन्न जिलों से बीस हजार से अधिक आदिवासी शामिल होते हैं। झारखंड में पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप के दस्ते से पुलिस की मुठभेड़। झारखंड के पश्चिम सिंहभूम जिले के गुदड़ी थाना क्षेत्र के सिदमा टेमना पहाड़ी इलाके में पुलिस और नक्सली संगठन पीएलएफआई के बीच मुठभेड़ हुई। बताया जा रहा है कि यह मुठभेड़ आज गुरुवार की सुबह पुलिस और पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप के दस्ते के बीच हुई। दोनों ओर से करीब आधा घंटा तक गोलीबारी हुई। इस बीच पुलिस को भारी पड़ता देख उग्रवादी घने जंगल का फायदा उठाकर भाग निकले। पुलिस उग्रवादियों की धरपकड़ के लिए जंगल में सर्च ऑपरेशन चला रही है। लालू यादव का क्या होगा? झारखंड बिहार ही नहीं देश में हर किसी की जुबान पर बस यही सवाल इस समय तैर रहा है कि लालू यादव का क्या होगा। बता दें सवाल इसलिए कि सीबीआई की विशेष अदालत राजद सुप्रीमो लालू यादव को इसी 15 फरवरी को चारा घोटाले के सबसे बड़े मामले में सजा सुनाने वाली है। सजा सुनाने के लिए उन्हें व्यक्तिगत रूप से कोर्ट में हाजिर रहने के लिए कहा गया है। यह वही घोटाला का मामला है जिसमें Ranchi जिले के डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ रुपए की अवैध निकासी की गई थी। अदालत में मामले की सुनवाई पूरी हो चुकी है।
रिम्स में मरीजों को नहीं मिल रही किसी तरह की कोई दवा। Ranchi के अस्पताल रिम्स में जब से जन औषधि केंद्र को नई एजेंसी के हवाले किया गया है, उसके बाद से दवाओं की संख्या नहीं बढ़ पाई है। अभी भी मरीजों को इस केंद्र से कोई लाभ नहीं मिल रहा। उन्हें मजबूरन मोटी रकम चुकाकर बाहर से दवा खरीदनी पड़ रही है। जिस उद्देश्य के साथ केंद्र को खोला गया वो पूरा नहीं हो रहा। इसी को लेकर बुधवार को रिम्स प्रबंधन की ओर से जन औषधि केंद्र का औचक निरीक्षण भी किया गया और पता चला कि यहां पर सिर्फ पंचानवे तरह की ही दवाएं मौजूद हैं। कोडरमा से करोड़ों रुपए लेकर गायब है बिहार के दो शराब ठेकेदार। झारखंड के कोडरमा में बिहार के दो शराब ठेकेदार उत्पाद विभाग के एक करोड़ पचहत्तर लाख रुपए लेकर गायब हैं। कोडरमा जिले में इन ठेकेदारों ने बंदोबस्त पर अलग अलग पांच दुकानें ली थी, लेकिन समय पर विभागीय राशि का भुगतान नहीं किया गया। ऐसे में राशि वसूली को लेकर अब कार्रवाई शुरू की गई है। इन शराब ठेका के बकायेदारों पर राशि वसूली के लिए दो नीलामी पत्र वाद दायर कराया गया है। उत्पाद अधीक्षक ने इन दोनों दुकानदारों पर एक करोड़ पचहत्तर लाख बकाया का दावा ठोका है। खेल जगत के लिए बुरी खबर। भारतीय एथलेटिक्स संघ के मार्गदर्शन में झारखंड एथलेटिक्स संघ द्वारा आयोजित होने वाले अंतर्राष्ट्रीय व राष्ट्रीय रेस वॉक एक बार फिर टाल दिया गया है। Ranchi के मोराबादी में इसका आयोजन पाँच व छः फरवरी को होना तय था। कोरोना महामारी के कारण इसकी तिथि टाल दी गई थी और इसका आयोजन फरवरी माह के अंत में करने पर विचार किया गया, लेकिन अब एक बार फिर यह आयोजन टाल दिया गया है। पारा शिक्षक के बढ़े हुए मानदेय के लिए बजट में होगी राशि। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने विभागीय पदाधिकारियों को आगामी बजट में पारा शिक्षकों के बढ़े हुए मानदेय के लिए आवश्यक राशि का प्राविधान करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने बुधवार को विभाग के पदाधिकारियों के साथ बैठक में कहा कि पारा शिक्षकों को समय पर मानदेय देने में राशि की कमी नहीं होनी चाहिए। मंत्री जगरनाथ महतो ने चालू वित्त वर्ष में बजट राशि के खर्च की स्थिति की समीक्षा भी की। इसमें यह बात सामने आई कि अभी तक सड़सठ प्रतिशत राशि खर्च हो पाई है। इस पर मंत्री ने कहा कि हमें शत प्रतिशत राशि खर्च करने का प्रयास करना चाहिए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.